दृढ़ संकल्प की अदृश्य शक्ति, बोर्ड परीक्षा देने वालों के लिए एक प्रेरणादायक कहानी। एक छोटे से गांव में रोहन नाम का एक लड़का रहता था। वह अपनी कक्षा का सबसे तेज छात्र नहीं था और उसकी स्कूल की पढ़ाई हमेशा औसत रही थी। जब बोर्ड परीक्षाएं करीब आने लगीं तो रोहन पर भारी दबाव महसूस होने लगा अपने शिक्षकों, माता-पिता और सबसे ज्यादा खुद से। उसे असफलता का डर था, यह जानते हुए कि ये परीक्षाएं उसके भविष्य का रास्ता तय कर सकती हैं। लेकिन रोहन में एक खासियत थी, उसकी अटूट दृढ़ संकल्प। एक दिन जब परीक्षा की तैयारी से परेशान होकर वह गांव के बाहर टहलने गया तो उसने एक बुजुर्ग व्यक्ति को एक बड़े पत्थर को काटते हुए देखा। उस व्यक्ति के हाथ खुरदरे थे, पीठ झुकी हुई थी, लेकिन उसकी नजरें लक्ष्य पर टिकी थीं। रोहन ने जाकर पूछा, आप इस पत्थर से क्या बना रहे हैं? बुजुर्ग व्यक्ति मुस्कुराए और बोले, अभी तो कुछ नहीं बना रहा हूं, मैं इसे बस टुकड़ा टुकड़ा करके काट रहा हूं। यह एक लंबी प्रक्रिया है, लेकिन हर बार के साथ मैं उस आकार के करीब पहुंच रहा हूं जो मुझे चाहिए। रोहन ये देखकर चकित रह गया। उसे समझ में आया कि यही बात उसकी पढ़ाई पर भी लागू होती है। किताबों का पहाड़ और लंबे घंटों की तैयारी भारी लग रही थी, लेकिन जैसे वो बुजुर्ग पत्थर के हर टुकड़े को काटते जा रहे थे, वैसे ही उसकी सफलता भी धीरे धीरे एक पेज सिक पारिस के वो चैप्टर एक विषय को समझकर ही मिलेगी। उस दिन रोहन उस बुजुर्ग की धैर्य और लगन से प्रेरित होकर घर लौटा। उसने अपनी पढ़ाई के लिए एक योजना बनाई जिसमें उसने हर विषय को छोटे छोटे हिस्सों में बांट दिया। वह उन्हें एक एक करके पूरा करने लगा, इस पर ध्यान दिए बिना कि कितना काम बाकी है। हर दिन जो कर सकता था वह करता रहा। सप्ताह बीत गए और रोहन का आत्मविश्वास बढ़ता गया। बोर्ड परीक्षा की रात उसने अपनी किताबों को देखा और अपनी मेहनत पर गर्व महसूस किया। जो डर पहले उसे जकड़े हुए था, वह अब दृढ़ निश्चय में बदल गया था। उसे यह समझ में आ गया था कि सफलता सिर्फ सबसे तेज या होशियार होने में नहीं, बल्कि धैर्य, अनुशासन और निरंतर प्रयास करने में है, चाहे रास्ता कितना भी मुश्किल क्यों ना हो। जब परीक्षा के परिणाम घोषित हुए तो रोहन यह देखकर हैरान रह गया कि उसने न केवल परीक्षा पास की, बल्कि स्कूल में सबसे अच्छे अंकों में से एक हासिल किए थे। उसकी कड़ी मेहनत रंग लाई थी, न कि इसीलिए कि वह स्वाभाविक रूप से सबसे तेज था, बल्कि इसलिए कि उसने प्रक्रिया पर विश्वास किया और कभी हार नहीं मानी।
प्रिय बोर्ड परीक्षार्थियों, हो सकता है कि रोहन की तरह आप भी आने वाली चुनौतियों से घबराए हुए हों, लेकिन याद रखें कि सफलता एक एक कदम उठाने से मिलती है। हर घंटे जो आप अपनी पढ़ाई में लगाते हैं, हर छोटी जीत आपको आपके लक्ष्य के करीब लाती है। पर्वत की ऊंचाई से न घबराए, बस लगातार चलते रहें और एक दिन आप उस शिखर पर खड़े होंगे। खुद पर विश्वास रखें, दृढ़ संकल्प बनाए रखें और आगे बढ़ते रहें। आपकी मेहनत का फल जरूर मिलेगा और यह यात्रा आपको आपकी कल्पना से भी ज्यादा मजबूत बना देगी।